अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back to the FAISAL SIRS ACADEMY YouTube channel and Facebook page. तो यहाँ पर नई वैकेंसीज जो हैं निकल चुकी हैं, जो कि AadhaarSupervisorOperator की वैकेंसीज़ यहाँ पर हैं। तो AadhaarSupervisorOperatorvacancy जो है, इसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, एज लिमिट क्या है, कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना है घर बैठे बैठे, पूरी तरह हम आपको इस वीडियो में बता देंगे। Before we are going to start this video, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन हर एक स्टूडेंट तक प्रमोट हो जाए। और नीचे डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, वहाँ से आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप वहाँ पर पा सकते हैं। और स्टडी मटेरियल वगैरह भी हम वहाँ पर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए शेयर करते रहते हैं। तो यहाँ पर जो ये वैकेंसीज़ निकली हैं, तो ये वैकेंसीज़ यहाँ पर मैं आपको डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। C S C e governance service India limited, तो इनकी तरफ से जो ये वैकेंसीज़ हैं, invite application for the post of Aadhaar supervisor and operator. Aadhaar supervisor and operator की वैकेंसीज़ यहाँ पर हैं। तो इसके लिए क्वालिफिकेशन जो रखी गई है यहाँ पर, नेम ऑफ द पोस्ट आप देख लीजिए, मैंने पहले ही बताया आपको, आधार सुपरवाइज़र जो है यहाँ पर वैकेंसीज़ हैं। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रहेगी इसकी वो भी आप देख लीजिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मिनिमम क्वालिफिकेशन इसमें आपको होनी चाहिए ट्वेल्थ पास। जी हाँ, मिनिमम क्वालिफिकेशन आपको ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, तो आप इसमें भर सकते हो। या अगर आपके पास जो है यहाँ पर इंटरमीडिएट सेकेंडरी जो है, सीनियर सेकेंडरी या matriculation plus two year ITI diploma, या आपके पास matriculation plus three year polytechnic diploma है, तो भी आप इसमें एलिजिबल है। तो मिनिमम यहाँ पर देखा जाए तो अगर आप ट्वेल्थ पास हो किसी भी स्ट्रीम से, आप इसमें जो है एलिजिबल हो, आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। और ऑनलाइन आपको कैसे अप्लाई करना है वो भी हम बता देंगे आपको। यहाँ पर 18 प्लस आपकी एज होनी चाहिए, 18 से नीचे आप एलिजिबल नहीं हैं। और इसके लिए आपको क्या है कि आधार ऑपरेटर सर्टिफिकेट भी होनी चाहिए। वो आपको कैसे मिलेगी, वो आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। तो अप्लाई कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो should have Aadhaar operator certificate issued by testing and certifying agency authorized by UIDAI for delivering Aadhaar service. Aadhaar service के लिए जो है इनकी एप्लीकेशन जो है आपको इनकी सर्टिफिकेट चाहिए। तो ऑनलाइन अगर आपको उस सर्टिफिकेट के लिए पहले अप्लाई करना है तो उसके लिए क्या करना है आपको, सबसे पहले जब आप उस सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करोगे वो आपको ज़रूरी है, और एक्सपीरियंस वन ईयर। तो इसमें आपको the person should have a basic understanding of operating computer. तो कंप्यूटर चलाने की आप बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, माउस कैसे चलाते हैं, कीबोर्ड वगैरह। Should be comfortably with local language keyboard. Local language keyboard जैसे जे एंड के में है, आप, आपको यहाँ जो है आपको पता होना चाहिए, यहाँ की मदर मदर टंग कश्मीरी है तो आपको कश्मीरी के बारे में पता होना चाहिए।
तो जहाँ तक उस सर्टिफिकेट की हम बात करेंगे, candidates can apply for Aadhaar operator supervisor certificate on, तो उसके लिए आपको इस सर्टिफिकेट पे, इस लिंक पे क्लिक करना है, या आप यहाँ से कॉपी कर सकते हो। फिर इस पर क्लिक करके आपको वहाँ पर एक पेज खुलेगा, वहाँ पर आप ऑनलाइन सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर सकते हो। उसमें अराउंड 400 के आसपास आपको फ़ी भरना है। फिर उसके बाद उसका एग्ज़ाम होगा ऑनलाइन ही, तो आपको टेस्ट देना है, फिर आपको वो सर्टिफिकेट मिलेगी और आप जो हैं आधार ऑपरेटर या सुपरवाइज़र के लिए एलिजिबल रहेंगे। तो ये आपको वन ईयर के लिए कंट्रैक्ट रहेगा, एक साल के लिए। तो उसके लिए क्या करना है, ये आपको गवर्नमेंट जॉब नहीं है, इसमें आपको जो है आधार सेंटर रखना है कहीं पे, जैसे Aadhaar card अपडेट करते हैं, Aadhaar card रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज हैं आप उनको जो है प्रोवाइड कर सकते हो और वहाँ मोटी रकम आप कमा सकते हो। तो जब आपके पास ये सर्टिफिकेट बनेगी उसके बाद आप अप्लाई करने के लिए जो है इन लिंक्स पे जाएंगे। इनमें से किसी एक लिंक पे क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है एक पेज खुलेगा। वो पेज इस तरह होगा। जब आप उस पेज पे लिंक पे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का पेज जो है आपके स्क्रीन पे खुलेगा। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, एक एक करके मैं आपको बताऊंगा। CSC Governance Service India Limited invited applications for the post of Aadhaar supervisor and operator. तो इसमें ये भी दिया गया है पब्लिश डेट यानी कब से है, 18/10/2024 से लेकर 30/11/2024 इसका लास्ट डेट है सारे पोस्ट्स का। तो यहाँ पर आप स्टेट वाइज चेक कर सकते हो, किसी भी स्टेट में आप जो है यहाँ पर जो है अपना फॉर्म लगवा सकते हो। जैसे आप जे एंड के से हो तो आप जम्मू एंड कश्मीर स्टेट पे जो है क्लिक करोगे तो आपको जे एंड के स्टेट भी यहाँ पर देखने को मिलेगी। आप देख लीजिए जे एंड के स्टेट भी आपको यहाँ पर मिलेगी। तो आपको अप्लाई पे, अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है। जब आप सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरे करोगे, डॉक्यूमेंट्स तैयार रखोगे तो आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हो। जैसे एग्जांपल के लिए छत्तीसगढ़ पे अगर मैं मैंने इस पे जो है क्लिक किया है तो आपके सामने कुछ इस तरह का जो है पेज खुलेगा। तो पेज कुछ इस तरह खुलेगा। यहाँ पर क्या चढ़ता है आप देख लीजिए, जब आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको जो जिस स्टेट से आप अप्लाई करते हो, जैसे छत्तीसगढ़ से मैं फॉर एग्जांपल अप्लाई कर रहा हूँ, तो यहाँ पर हर एक डिस्ट्रिक्ट में कितनी वैकेंसीज़ हैं वो आपको जो है देखने को मिलेगी। जैसे छत्तीसगढ़ में बलरामपुर एक, जैसे ये सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इसी तरह से जे एंड के में भी जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसीज़ होगी, तो उनके लिए आप यहाँ पर जो है अपना फॉर्म लगवा सकते हो। और जब आप ये ऐसे क्लिक करोगे तो आपको जब ये लिंक ओपन होगी तो यहाँ पर अपने स्टेट के हिसाब से फिर जब आप पेज खोलोगे तो यहाँ पर आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करोगे तो आपका फॉर्म यहाँ से बाकी जो बेसिक डिटेल जैसे पैन कार्ड चाहिए, Aadhaar card, photograph, signature, email ID, contact number, वो देकर अपना फॉर्म जो है सबमिट कर सकते हो। इस हवाले से अगर कोई भी क्वेरी हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो। हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कीजिए और वहाँ से हमारे ऑपरेटर्स हैं, एडमिन्स हैं, तो उनसे आप डायरेक्ट राब्ता भी कर सकते हो। Thank you and thank you very much.